हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए South Eastern Railway में निकली लीगल ऑफिसर्स की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, South Eastern Railway में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो इसका जो Official Notification है, आप इसकी Official website W W W dot S E R dot Indian railways dot G O V dot in, ये Official website आपकी स्क्रीन पर भी खुली हुई है। तो इस Official website पर आपको जाना होगा। उसके बाद इसके कैरियर सेक्शन में जाना होगा। जब आप कैरियर सेक्शन में जाएंगे तो सबसे पहले नंबर पर आपको एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन मिल जाएगा, Appointment of railway advocates in various tribunals, courts and other statutory bodies over South Eastern Railway. तो मीन्स South Eastern Railway का जो एरिया लगता है उस एरिया में आप चाहे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में वकालत करते हो, तहसील कोर्ट में करते हो, या जो है दूसरे जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनमें वकालत करते हो, तो वहाँ जो है उस स्थिति में अगर आप इसकी जो एलिजिबिलिटी जब हम आपको बताएंगे उसके अंतर्गत आते हैं तो आप उसके लिए अप्लाई करें और उसके एडवोकेट आप बन सकते हैं। तो यहाँ से नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर लेंगे। इस पेज का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, जिससे कि आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर पाएँ। तो चलिए थोड़ा वैकेंसीज़ के बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर South Eastern Railway के द्वारा जारी Official Notification है। ये नोटिफिकेशन आपका 12 जनवरी 2023 को जारी हुआ है। जो आपका South Eastern Railway है, इसका हेड ऑफिस आपका कोलकाता स्थित है। तो South Eastern Railway के अंतर्गत जो भी एरियाज आते हैं उनके लिए यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर जो है रेलवे से रिलेटेड जो केसेस हैं उनको हैंडल करने के लिए यहाँ पर एडवोकेट्स का पैनल बन रहा है। तो उसमें आप चाहे ट्रिब्यूनल्स हों या कोर्ट हो, डिस्ट्रिक्ट वाली या तहसील की हों या स्टेटरी बॉडीज़ हों, जहाँ पर भी इनसे रिलेटेड कोर्ट्स होते हैं, यहाँ पर, अ, हाई कोर्ट को छोड़ करके हैं वैकेंसीज ये, तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए डिटेल से जानते हैं। यहाँ पर देखिए, ये, अ, स्टार्टिंग में 3 ईयर के लिए वैकेंसीज़ हैं, मीन्स ये कॉन्ट्रैक्ट बेस है, 3 ईयर के लिए स्टार्टिंग में है। आपका 2 ईयर, अ, और समय बढ़ाया जा सकता है यदि आपकी वर्किंग अच्छी रहती है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर जो है अप्लाई आपको कैसे करना है, आपको ईमेल के माध्यम से अप्लाई करना है। ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में मिलेगा, उसे भर करके अपने जो रिटेल, रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको लगा करके स्कैन करके आपको मेल कर देना है। और मेल आईडी है law officers, law officers उसके बाद है E R G R C four zero at the rate Gmail dot com. ये आपके ग्यारह इलेवन नंबर जो पॉइंट है उस पर मेल आईडी दी गई है, तो इस मेल आईडी पर आपको भेजना है, या आप बाई पोस्ट भेजना चाहते हैं तो आप बाई पोस्ट भी भेज सकते हैं, उसका भी एड्रेस यहाँ पर दिया गया है। तो आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको फिलअप कर देना है आपको और फिलअप करने के बाद इनके Official एड्रेस पर भेजना है। तो चलिए अब और एलिजिबिलिटीज और पोस्ट की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया पोस्ट यहाँ पर बहुत है क्योंकि इनका एरिया बहुत बड़ा लगता है और प्रत्येक एरिया के लिए दो दो चार चार भी रखे जाते हैं तो बहुत हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन कम से कम आपका लॉ डिग्री होनी चाहिए और आपका जो है एज ए एडवोकेट इनरोलमेंट होना चाहिए रिस्पेक्टिव जो BAR COUNCIL है वहाँ पर, और यदि एलएलएम है तो और अच्छी बात है। तो देखिए जो आपका सी ए टी है मीन सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, तो इसके लिए लॉ डिग्री के साथ साथ कम से कम सेवन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आप यहाँ पर जो है अप्लाई कर पाएंगे। और रेलवे क्लेम्स ट्रिब्यूनल के लिए यहाँ पर मिनिमम सेवन ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर भी मांगा गया है, और लॉ डिग्री के साथ साथ आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, चाहे आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हो या उससे रिलेटेड जो जुडिशियल फोरम है, कंज्यूमर फोरम है, तो इनके लिए आपको जो है मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपके जो सबॉर्डिनेट कोर्ट हैं उनके लिए जो है मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। लॉ डिग्री के बाद कम से कम आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपको जो है जो रेलवे से रिलेटेड केसेस हैं उनकी जानकारी होनी चाहिए और हैंडलिंग आनी चाहिए आपको। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी ये बताया गया और भी जोन से अलग-अलग वैकेंसीज निकल रही हैं। तो मैंने बताया था आप जिस जोन के अंतर्गत आते हैं उसी जोन में अपना फॉर्म आपको अप्लाई करना है। तो अदर जो जोन है उसमें आपको फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पर कोई एज लिमिट नहीं दी गई है, किसी भी एज के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ जो एलिजिबिलिटी है उसका फॉलोअप होना चाहिए और उनके पास उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए। और जैसा कि मैंने बताया कि लास्ट डेट इसके अप्लाई करने की आपकी 10 फरवरी 2023 है और 12 जनवरी 2023 से लेकर के आप 10 फरवरी 2023 तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।